तो दोस्तों, 100 माश्र कांपाणी का 16 kg हैमारिंग मैसीन ये मैसीन मेरे पास रिपेर करने लेके आया है बोर रहा था मैसीन जब से खरीदा है तब से इसमें कंपेसर कम हो रहा है आभी तो बहुत ही जदा कम हो गया है तो कामी बड़ी से नहीं हो रहा है तो मैंने बोला इसमें जो oaring होता ना वो खराब हो गया है तो इसी बाएसा ऐसे problem हो रहा है तो मैंसिंग को तो चला के देख लेते हैं तो बड़े से चल तो रहा है उसमें कम पर से कम लग रहा है तो इसमें पर्ट भी लिए मैंसिंग दो साल से चल रहा है तो क्या हो आए तो ओपन करके आपके साथ सेर करते हैं वीडियो का अच्छी से देखिए तो इसमें हम gearbox भी open करेंगे greasing check करेंगे और उसमें oaring भी हम change करेंगे तो आपके साथ सेर करते हैं जब भी हम कोई नया मैंसी open करते है उसमें जो बोल होता है बड़े से open नहीं होता है बूद यदा मेहनत लगते है वो गोंसे बड़े से चिपक के fitting करते हैं मैं भी इसमें गोंसे इसको चिपक के fitting करेंगे तो देखिए ऐसे कुछ रॉल लेके बहुत ही मेहनत लगते है इसको जब इसको open करते है तो आपके साथ जो real है वो share कर रहे है देखिए बहुत यदा कर्ष्ट हो रहा है तो आपके साथ share करते है जब हो युड़े साथ है दो जब आ इसमें बापन बेगार करते हैं इसको एनि zijn锹ah screaming इसक्過來 कुप धशचत स्ष्ग अपक है Fig़़ खालो है पीज़ब जेब बॉल्ट फीटिंग करते हैं उसमें कुछ गौंद डालके फीटिंग करते हैं बड़े से उसमें पकड़के रखे, तो हम जब भी इसको fitting करत ole Mixed 될, उसमें गोंद रॉल के fitting करना चाहिए, बड़े से पकड़के राएगा उसमें 3rd week क्राबने होगा, तो कितना वैन्थ होता है आपके साथ रियल में share किये है, तो आपको भी ऐसे मेहनत करना है, तो पहली बार आप उसमें खोलते हो तो आपको थोड़ा time लगेंगे, बूद बर क्या होता है, एक एक screw होता है, बड़े से open नहीं होता है, थोड़ा heat करके भी हमें खोलना है, कैसे मैंने open किया, आपके साथ share करते हैं, वीडियो कार्चे से देखिए, थापके। क्रिक्स लग से के लें रेट लोडस्य दो कुछ से नहीं कांवा कुछ नहीं कि ब मुच के लिए भी ब मुच के लें झाले थे तो झाले, तो झाले झाले जा झाले. कर दो दो खूब कर दो सकता है प्रूम्प्रीप्ट कर दो देखिए मैसीन को open करते हुए बहुत जीदा मेहनत लगा है तो गोन से बड़े से चिपक करेते हैं तो बोल्ट बड़े से open नहीं होता है तो आपको कैसे open करना है आपके साथ मैंने share किये है जो मेरा real काम है आपके साथ share करता हूँ तो मिलेको काम करना है इसमें ओरिंग चेंज करना है तो कितना तगलिव होता है आपके साथ रियल बें सेयर करते हैं देखिए बड़े से ओपेंड हो गया है धरे धरे करके हम इसको बाहर कर लेते है बड़े से बाहर हो गया है तो इसमें कमपसर तो ठीक लग रहा है तो इसमें ओरिंग में कुछ पॉबलम हो सकता है तो ओपेंड करने के बाद देखते हैं इसमें क्या पॉबलम है तो बिश्टन को हम बाहर करते हैं थोड़ा साब सभाए करने के बाद हम इसमें औरिंग को चेंज करेंगे तो आपके साथ कोई सेयर करते है औरिंग कैसे चेंज करना है तो मैसिन में नए औरिंग चेंज करेंगे इसमें कम पसर कम लग रहा है सिलिंडर को आच्छे से हमें चेक करना है यह साथ कहां पर आटक रहा था तो आच्छे से सापसावाई करने के बाद कहां पर भी कुछ पॉबलम है उसको चेक करने के बाद हम इसको फिटिंग करेंगे तो इसमें तो कुछ भी problem देखाई नहीं दे रहा है तो फिर भी इसमें क्या problem हो रहा है तो इसके अंदर हम fit करके देखते हैं तो इसमें compressor कम लग रहा है तो हो सकता है पहले से इसमें problem था तो आच्छे से सापसवाई कर लेते हैं देखिए piston का अंदर oaring ऐसे fitting रहते हैं आपको इसमें नीचे की और एक hole देखने को मिलते हैं और इसमें हम इसको fit करके भी देख लेते हैं तो बड़े से तो अंदर fit हो रहा है इसमें compressor कम लग रहा है तो नया हम oaring लेते हैं नया oaring इसमें fitting करेंगे अब पुरान बड़ा oaring भी हम change करेंगे उसको बाहर कर लेते हैं जिरे से paste करने पर बड़े से बाहर हो जाएगा देखिए बहुत easy बाहर हो गया है तो fitting जब भी करते हैं इतना easy fitting नहीं होते हैं थोड़ा कश्ट होता है तो आपके साथ real में share करते हैं कैसे आपको fitting करना है इसमें जो oaring है न बहुत यदा soft लगा बहुत यदा soft है तो इतना soft नहीं होना है तो हो सकता है इसी के बज़ा से इसमें compressor कम लग रहा है तो इसमें नया oaring fitting करने के बाद इसमें result क्या है वो भी देखते हैं इसमें gear box को हमें open करना है तो मैंने पिछले बार एक machine open किया था उसमें grease नहीं किया उसमें gear खराब हो गया है तो इसको हम open करते हैं तो elenki bolt से हमें इसको open करना है 5 kilo hammer में जो elenki bolt use होता है same bolt है तो elenki open करते हैं थोड़ा कष्ट हुआ है तो आपके साथ हम share करते हैं जब भी नए हम bolt को open करते हैं थोड़ा मैनत लगते हैं बीच्ट है झाल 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 पार जब भी ग्यार वो को अबंड मिकाट्त होता है तो इसमें इसी कोट अबा ढलके करके फो यह को अपन करते हैं ऐसे करने आपके साथ यह करते हैं को आपके साथ काटते हैं कि आ झाल झाल यप जखिटईफ लगुम 10ल मा लग फिर टीो और कियो है और अब खड़ाने में कर दोस्टी है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो बात्ता है तो बोड़ी कि लीक पाल को अजिको पर धिक करेंगा झाल, पुंचछप जगा हुआए लागता हुआए वोजए जीक प्राव मैं याउटवा लागता हुआए लागता कि अछिक लागता हुआता है अगे थात ये उठान नहीं थात नहीं थात है ले चामटे के दीक समान कर ऊड़ता हू है सब्सकाइबी अरद थाले हो है है अपनल मोरो उट्तर या गयंगे आक है है हूझ एजे, हुआर एजे, है एजा? एज को पतो एंग जो एंग इजी उड हो के वीज़ इज़ी इसना अग एड जा है जिए छै को झाल जा करो एंग मैसें दो साल के बाद ओपन हो रहा है तो मैंने पिछली बार एक वीडियो दिया था उसमें मैसें में ग्रीस नहीं किया गियर खराफ हो गया तो इसलिए मैंने gear box को open किये है तो इसमें greasing थोड़ा कर लेते हैं तो आपको खोल के भी check कर लेना है ने तो क्या होगा grease नहीं रहेगा मैसें चलाने पर इसमें gear भी खराब हो सकता है अच्छार लाफ। झायओू झायओ झायओ झाल झाल जाल झाल पिन को ढूण रहा हो तो पिन नहीं मिल रहा है तो तो हम बड़े से देख लेते हैं गेर बॉक्स का अंदर भी रह सकता है तो मैंने बहुत ढूना नहीं मिला है तो इसको हम फिटिंग कर लेते हैं उननी अपर नहीं मिला हों पर भी रह सकता है औरिंग हम चेंज कर लेते हैं केमरान प्रो यह औरिंग बहुत ही अच्छे है तो मैंने पिछले बार इसको यूज भी किया था बहुत ही अच्छे से और्ट भी कर रहा है और बहुत दिन तक चलते भी है यह जो ओरिंग है थोड़ा हाड है और कंपानी के अंदर जो ओरिंग मैंने ओपेंड किया थोड़ा सौप्ट है देखने में तो दोनों ओरिंग एक जैसा लग रहा है तो दोनों ओरिंग में के क्वालिटी थोड़ा अलाग है तो यह बूदी सौप्ट था इसी बाएसे हो सकत तो इसमें कमपसर कम हो गया, नया ओरिंग फीटिंग करने के बाद मैसन को चला के देखते हैं, तो ऐसे तो पता नहीं चलेगा, उसमें कमपसर कितना ज्यादा हुआ है, उसको काटिंग जब करेंगे, तभी पता चलेगा, तो फिर भी हम इसमें ओरिंग को देखके पता चल र बड़े बलजाब पर गैप होता है उसको ओपर की ओर मों करके आपको फिटिंग करना है कि आपको तो कि इसमें डिना है उसके बाद आपको जो औरिंग है उसमें भी आपको oil देने के बाद इसको fitting करना है तो fitting करते हैं मेरे को बहुत जी तक कष्ट हुआ है हाथों से इसको fitting नहीं कर पाए बहुत ही ज़ा इसमें पिसर था तो मैंने कुछ पत्ती दे के इसको fitting किये हैं तो आपके साथ share करते हैं तो आपको भी ऐसे ही इसको फिटिंग कर लेना है सब्ट रहेगा तो आप इजी इसको फिटिंग कर पाऊगे तो घुमा घुमा कापको फिटिंग कर ले ना है ध्रै-ध्रै करके बड़े से ही और देखे हैило कि अ इन जो कि तो तु कर जोआप ना है यह nasad – अल्यग को तो फिटिंग ौ गया है और डालने के बाद हम इसको फिटिंग कर लेते हैं झालने के बाद हम इसको फिटिंग कर लेते हैं झालने के बाद हम इसको फिटिंग कर लेते हैं तो आपको धिरे से इसको पेशार होते हैं आपको घुमा घुमा के इसमें अंदर बैठा लेना है बड़े से बैठ गया है तो ऐसे हम इसको राख नहीं पाएंगे जमिन पे लाख लेते हैं और बोल्ड में हम गोंद डालके इसको फिटिंग करेंगे एर राइट जो गोंद होता है दोनों को मीक्ष करके दोनों टीव होता है दोनों को एक साथ मीक्ष करके हम जो बोल्ड है उसके अंदर डालके इसको फिटिंग करेंगे यह जो गोंद है गम होता है गम बारा घंड लगते हैं इसको जमने में जो एक बाद जम जाने के बाद बोल्ड हो जाता है बड़े से ओपेंड ने होता है तो मैं पहले बार इसमें गोंद डालके इसको फिटिंग कर रहे हैं तो जब इसको open करेंगे मेरे को पता है बहुत ज़्यादा मैनत लगते हैं तो हमें heat करके इसको open करना है झाल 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 तो हमें इसमें फाइनल टाइट करना है तो जब भी इसमें फाइनल टाइट करते बहुत जीदा पिसाज से उसको हमें टाइट करना है तो pipe डलके पेसार स्यमस को tight कर लेते हैं तो बड़े से आपको tight कर लेना है, तो bootbar क्या होता है हम थोड़ा इसमें tight अच्छे से नहीं करते हैं, जब भी vibration होता है, open हो जाता है तो हम बड़े ऐसे उसको गोन देखे उसको fitting करना चाहिए झाल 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 मैसन बड़े से फीटिंग हो गया है, मैसन कम चला लेते है बड़े होोता है जा बड़े होता है मैसन तर्सका कोछ्या मैसन दो जोला यह जजाओ अजा गया है क्यों से आटली स्कारह आना है लिख नेन डाइट दाओ खंचत प्राख़ ऑप अपट लाइघत सबाख़ आट सबस्क्राइब लागन सब्सक्राइब करें दो उंता है कर दो है जालिए अटा दौर हें मोटा जो आट जाए वे तबूरानी या सु आला अजिसे करें लोग्या करी एक ड्ला शादा रिंजी प्रादा में अजार से काल शादा नो था क्ट ऑचुछब तो बूल था था करी प्रादा बाँ माहिब आइए नो तुल था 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 करें? लुट मुट समाल लुट अहीं पुली आइभ पुली आइभ जाओ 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 जिए जो ही जो है यह जग, भैजा कि आझते हैं, मेड़ी आग है कि आपती इस एडनी बढ़ हैाशात बह्त कि? आपता आपक ठाक कि अहना है आपते भाल भाल सरो प्रवाज लगा, आसागोरी कॉम रढ़ लाजी और अरोगा इना नहीं लगा व्रुप लगा अर्में लगा व्रुम